Guys अभी कल ही मैंने ये Realme Buds Wireless two Neo जो है इसका रिव्यू डाला था और मैंने भाई ऑर्डर किया था ये Realme Buds Wireless two without Neo वाला जो है वो आ चुका है मेरे पास भाई। ये काइंड ऑफ उसका प्रो वेरिएंट आप बोल सकते हो, या तो फिर ये नॉर्मल वेरिएंट है, वो उसका थोड़ा बोलते हैं लाइट वेरिएंट है। और इसका जो फर्स्ट आइट्रेशन है बेसिकली ये वाला जो था Realme Buds Wireless, उसका सेकंड जनरेशन है एक्टिव नॉइस कैंसलेशन के साथ में। तेईस सौ रुपए का है, उन्नीस सौ निन्यानवे का मिल रहा था, लेकिन भाई फर्स्ट सेल में तो आउट ऑफ स्टॉक था। मेरे को तेईस सौ में मिला, सौ रुपए का डिस्काउंट मिला तो बाईस सौ में मेरे को टोटल मिला। बहुत ज्यादा इसकी तारीफें मैं सुन चुका हूं, तो हम देखते हैं भाई, अपनी एक्सपेक्टेशन थोड़ी बढ़ चुकी है, हम उसको ओपन करते हैं, देखते हैं कैसा है। So hey what's up guys, my name is Zahir and this is the unboxing and my first impression overview of this Realme Buds Wireless two. So let's begin. जो सेकंड चैनल है अपना यार टी टी एस, उसको जाके सब्सक्राइब करो। टेक न्यूज वगैरह उस पर आएगी, जब पांच हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे तब आएगी। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में पहले लिंक है, जाके सब्सक्राइब करो यार। With that let's start the unboxing. बहुत सारी जगह पे दबा हुआ है तो बहुत ज्यादा टेम्पर्ड है बॉक्स। ओ भाई इसके अंदर एलडेक कोडेक है भाई साहब, गजब। मेरे पास ये ओप्पो के ईयरफोन है, Oppo Enco W thirty one something, इसमें एलडेक है एंड इसकी साउंड क्वालिटी इतनी सुपर्ब है ना, मैं आपको बता नहीं सकता भाई, बहुत लाजवाब साउंड क्वालिटी है इसकी। अगर वो क्वालिटी का साउंड इसने दिया तो मजा आ जाएगा भाई। सो, देखो इसमें ए एन सी है, दस मिनट में बारह घंटे का प्लेबैक, not bad, बाईस घंटे का टोटल प्लेबैक है, अठासी मिली सेकंड्स की सुपर लो लेटेंसी मोड है, तेरह पॉइंट सिक्स थर्टीन पॉइंट six M M का ड्राइवर है भाई। बड़ी बड़ी बातें तो यहाँ पर लिखी हुई हैं, डायरेक्टली ओपन हो जाएगा भाई साहब। बहुत ही बुरी तरीके से टेम्पर्ड है पैकेजिंग, बट ये है हमारा मेन प्रोडक्ट। अबे ये तो पूरा पूरा OnePlus Bullets Wireless Z बनाया है, पूरा कंप्लीटली वही वाला दिख रहा है। ऐसा लग रहा है OnePlus Bullets Wireless Z को इधर चिटका दिया। मैं आपको दिखाता हूँ वो भी बेस एडिशन वाला। एक मिनट पहले मैं अंदर देख लेता हूँ जो क्या क्या इसके अंदर हमको देखने को मिलता है। एक येलो कलर की टाइप सी केबल है और कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स है एंड कुछ पेपर वर्क। और गाइज ये है हमारे ईयरफोन, कुछ इस तरह का लुक लेके आते हैं। तो देख लो गाइज कुछ इस तरह का यहाँ पर ये मॉड्यूल है, इसके अंदर तीन बटन है, एक शायद ये ए एन सी का बटन दिया हुआ है, इधर पर माइक्रोफोन है, U S B type C port है और ये पूरा है प्लास्टिक का। और ये जो Neckband है जो गले पे रेस्ट करता है, इसकी क्वालिटी भी काफी अच्छी लग रही है यार, बुरी नहीं है। और ये साइड में जो है इसके अंदर realme लिखा हुआ है। जो ईयर मॉड्यूल्स है वो थोड़े से बड़े हैं। ओ भाई साहब ये क्या फिनिश दी हुई, देखो गाइस आप लोग, एकदम इन्फिनिटी मिरर के टाइप की फिनिश दी हुई है इसके अंदर, तो बहुत मस्त दिख रहा है। और कुछ इस तरह का दिखता है इसके अंदर, पता नहीं तीन चार माइक्रोफोन है। अगर मैं डायमेंशन वाइज बोलूं तो भाई पूरा पूरा इसको OnePlus Bullets Wireless Z जो बेस एडिशन वाला है उसके जैसा ही बनाया, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो। ऑलमोस्ट सब कुछ सिमिलर है गाइस, जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हो। नीचे खाली ईयरबड्स जो हैं वो थोड़े छोटे हैं वन प्लस के, इसके थोड़े ज्यादा बड़े हैं क्योंकि भाई ए एन सी है तो उसके लिए बड़े रखना बहुत जरूरी है। But I have to say भाई क्वालिटी इस बार काफी अच्छी इन लोग ने बनाई है। जो काफी नरम था OnePlus Bullets Wireless Z, same चीज यहाँ पर इन लोगों ने लेके आए। बनता तो एक ही जगह है, बीबीके का है सब कुछ, तो उसमें कोई वो नहीं है, बट बटन इस साइड रहेंगे, ठीक है। इस तरह से हम पहन के इसको इस तरह से कान में लगाते हैं। फर्स्ट वाला था ना वो थोड़ा ज्यादा ही अनकंफर्टेबल था, ये थोड़ा कम अनकंफर्टेबल है, जो मतलब प्रो वाला आया था। मैं ना एक काम करता हूँ, पहले इसको कनेक्ट करता हूँ अपने फोन से। सी पॉपअप ऑटोमेटिकली आ गया, मैं इस पे कनेक्ट पे टैप करता हूँ, डिवाइस कनेक्टेड, डन हो गया। Realme लिंक ऐप में हम जाते हैं एंड यहाँ पर आ गया, सेवेंटी परसेंट पे है और अपडेट भी आया है। चलो मैं अपडेट कर लेता हूँ पहले। काफी हल्के भी हैं यार, मतलब ऐसा लाइक ए एन सी वगैरह होने की वजह से ऐसा कुछ भारी नहीं लग रहा है। और जो ईयरबड्स है, मतलब जो ये एक एक कान का है, देख लो आप, ये जो ईयरबड्स है वो थोड़े से बड़े हैं, मेरे को ऐसा लग रहा है पर्सनली। कंफर्टेबली कान में बैठ जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं लग रहा है। ऐसा मेरे को काफी कंफर्टेबल फील भी हो रहा है। भाई साहब नॉइस कैंसिलेशन ऑन हो गया and everything is gone. Wow, इसका नॉइस कैंसिलेशन काफी अच्छा है। वो मैं टेस्ट करता हूँ, पहले थोड़ा सा इसको चालू हो जाने दो, फिर इसके बाद देखते हैं। कान का निकलता तो नहीं है और काफी कंफर्टेबल लग रहा है, कोई भी ऐसा मेरे को दिक्कत देखने को नहीं मिल रहा है। थोड़ा सा वायर वायर काफी ज्यादा मोटा है तो भाई उसके वजह से कुछ लोगों को अनकंफर्टेबल फील हो सकता है, बट दो हजार रुपए में, ढाई हजार रुपए से नीचे भाई इतना भारी ईयरफोन मिलना बहुत ही मुश्किल बात है। ये Realme लिंक ऐप होने का फायदा तो है भाई, तुरंत ही आपको यहाँ पर अपडेट आ जाता है। I will be back after the update. Wow, ठीक है, मैं अपने वॉच से भी कंट्रोल कर सकता हूँ इसको। Realme buds में गया, गेम मोड ऑन कर सकता हूँ, ऑन हो गया अभी। भाई साहब गजब। थोड़ा स्लो है अभी ये कनेक्शन, डिस्कनेक्ट हो गया तो उतना फास्ट नहीं है, मतलब घड़ी में देखो चालू हो गया था वापस। देखो आ गया normal mode, normal mode on हो गया। तो मतलब घड़ी वाला तो अभी तक फीचर बराबर से काम नहीं कर रहा है। गाइस मैं थोड़ा सा पहले इसको यूज करता हूँ, फिर आपको sound quality and noise cancellation and comfort के बारे में आपको बताऊंगा। Let's test out the latency quickly. Even without game mode latency उतना ज्यादा फील नहीं हो रही, बट अच्छा तो एलडेक बंद करना पड़ेगा गेम मोड खेलने के लिए, तो एलडेक और गेम मोड साथ में नहीं चल सकता। अभी गेम मोड ऑन हो गया, not bad भाई, बहुत ही कम लेटेंसी मैं आपको सुना देता हूँ। ये विद गेम मोड था, अब हम गेम मोड को ऑफ कर देते हैं, ठीक है। अब वापस से बिना गेम मोड के चेक करते हैं। ये डायरेक्ट फोन का आवाज है, सुनो। लेटेंसी बहुत कम है, बट फिर भी अगर आप कॉम्पिटिटिव खेल रहे हो, आप नॉर्मल गेमिंग करते हो, वीडियोस देखते हो, तो आपको बिल्कुल भी लेटेंसी देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन अगर आप कॉम्पिटिटिव खेलोगे तो भाई हल्की फुल्की लेटेंसी भी ना जिंदगी और मौत का कारण, या तो फिर गेम में वैसा बोल सकते हैं, लेकिन असलियत में वो बेसिकली हार और जीत का कारण बन सकती है। तो आप वायर्ड ईयरफोन यूज करो तो ज्यादा बेटर है। बाकी हम बात करें कॉल क्वालिटी की, तो let me quickly show you the call quality guys.
तो गाइस अभी आप लोग है ना मुझे इस वाले ईयरफोन के माइक्रोफोन से सुन रहे हो और मैं इंडोर एनवायरनमेंट में हूँ, फैन वगैरह सब कुछ बंद है, तो कुछ उस तरह की आवाज पिकअप करता है अगर इंडोर में रहो। मैं अगर फैन क्विकली चला लूँ, मैं फैन के डायरेक्टली नीचे बैठा हूँ और कुछ इस तरह की आवाज ये ईयरफोन पिकअप कर रहे हैं। अगर मैं अपने प्रो माइक में सुना दूँ, देखो।
इसमें आपको प्रॉपरली फैन की आवाज़ आ रही होगी।
क्योंकि वो फैन की आवाज़ को नॉइस कैंसिल नहीं करता, बेसिकली ये वाले करते हैं। तो इसमें
कुछ इस तरह की आवाज़ पिकअप करता है। अब फैन चालू है उसके बावजूद मैं फैन को बंद कर देता हूँ।
और गाइस अगर आउटडोर एनवायरनमेंट की बात करूँ तो ये छोटा सा आउटडोर का टेस्ट है, देख लो आप लोग।
तो गाइस मैं मार्केट वाले एनवायरनमेंट में हूँ और आजू बाजू से एक तो बाइक भी गुजर रही मेरे, और मैं मैंने मास्क भी लगा रखा है, तो कुछ इस तरह से आवाज़ पिकअप करता है। तो भाई कॉल क्वालिटी का आपको एक आइडिया लग जाएगा किस तरह की कॉल क्वालिटी आपको देखने को मिलती है इन ईयरफोन्स के थ्रू।
अभी मैं आगे थोड़ा यूज करके फिर आप लोग को बताता हूँ। हाय, होल्ड ऑन, हाँ okay, let's talk about this. ये जो ईयरफोन है मैं इनको कल से यूज कर रहा हूँ एंड my God भाई साहब, what are neckband भाई, realme ने सीरियसली इस बार मास्टरपीस क्रिएट कर दिया है। बाय the way मैं अभी तारीफ करूं उससे पहले मैं आप लोगों को क्लियर क्लियर बता देना चाहता हूं भाई, ये मैंने अपने खुद के पैसे से खरीदा हुआ है, realme ने नहीं भेजा है और ना तो realme ने कोई भी तरीके से ये वीडियो को स्पॉन्सर किया है। और कुछ लोग बोलेंगे भाई अफिलिएट है इसके लिए कर रहा है, तेरे को सेल्स मिलेंगे, तो भाई मेरे को फ्लिपकार्ट से कोई भी अफिलिएट का पैसा नहीं आता है। अब पहले आता था लेकिन अब वो भी नहीं आता है और ये फ्लिपकार्ट पे ही अवेलेबल है, तो बेसिकली अफिलिएट भी नहीं आ रहा है। तो जरा सी भी मेरा बेनिफिट नहीं है इसकी तारीफ करने में, बेनिफिट सिर्फ आप लोगों का है, क्योंकि भाई जब से मैं कल से यूज कर रहा हूँ I am really really impressed with this earphones. क्या ही मास्टरपीस क्रिएट किया है भाई realme वालों ने। I mean one plus का पूरा वो उठा के इधर पे इन लोग ने चिटकाया है, जो वन प्लस से इन लोग ने सीखा है, बेसिकली बीबी के इलेक्ट्रॉनिक्स से ही है, तो वहां की पूरी सीखी हुई चीज इसके अंदर डाल दी गई है। खाली मेरे को इसके अंदर एक कमी मिली, वो है इसका comfort level. I mean it is very very comfortable no doubt, but जो इसका वायर है वो थोड़ा सा बल्की है, थोड़ा मोटा है ये वाला वायर और थोड़ा सा हैवी है। मतलब ये जो पूरा ईयरफोन है ना ये थोड़ा सा हैवी और थोड़ा सा बल्की हो जाता है, और ये सब ईयरफोन कान में अनकंफर्टेबल नहीं होता भाई। मैं कम से कम आज सुबह से, अभी कितना बज रहा है मालूम है, अभी साढ़े छह सात बज रहा है, कान में जरा सी भी कंफर्ट का इशू नहीं आया था, कान वान पेन नहीं किया। लेकिन ये जो वायर है ना ये बार बार ऐसा का, ऐसा गाल पे ऐसा रगड़ता है और फील होता है कि वायर वहां पर है। Compare to the OnePlus Bullets Wireless Z base edition, इसको मैं लगा लेता हूँ तो ऐसा गायब हो जाता भाई इधर से। उसके अलावा कोई भी दिक्कत नहीं है भाई। नॉइस कैंसिलेशन भी बहुत ज्यादा अच्छा है इसका। एक चीज मैंने नोटिस किया, अभी मैंने एयरपॉड्स प्रो भी चला लिया तो उसका नॉइस कैंसिलेशन यूज करने के बाद मेरे को सारी चीजें समझ में आने लगी है। इसका नॉइस कैंसिलेशन बहुत अच्छा है, मैं ऐसा बोलूंगा नहीं कि बुरा है, लेकिन जब एकदम स्टैटिक नॉइज रहती है ना, जैसे फैन वगैरह हो गया या एसी चल रहा है, तो ये सब चीज को तो एकदम सन्नाटा कर देगा। लेकिन जब आदमी या फिर कोई बात करता है तो उसकी आवाज आपको डेफिनेटली सुनाई देगी, तो वो चीज याद रखो। मैं लेके जिम में भी गया था, जिम में भी गाने वगैरह बज रहे थे, मतलब अगर आप म्यूजिक चला दोगे ना और नॉइस कैंसिलेशन चालू है तो जो पीछे बैकग्राउंड में म्यूजिक बज रहा सब गायब हो जाता है। तो ये काफी अच्छी चीज है, मतलब नॉइस कैंसिलेशन काफी अच्छे से काम करता है, कोई भी इशू मेरे को देखने को मिला भाई। उसके बाद बात करूँ कॉल क्वालिटी, तो भाई साहब एकदम नेक्स्ट लेवल की कॉल क्वालिटी है। मैंने लाइक मार्केट में एकदम भीड़ है, वहां पर पब्लिक चिल्लम चिल्ली कर रही है, उसके बावजूद सामने वाले को सिर्फ मेरी आवाज जाती है, पूरा आवाज को नॉइस कैंसिलेशन कर देता है। क्या तगड़ा इसका नॉइस कैंसिलेशन है, मतलब जब कॉल वगैरह के लिए, और घर में बैठे रहो फैन वगैरह चालू, एकदम सन्नाटा, कुछ नहीं, आपकी आवाज के सिवा और कुछ पिकअप ही नहीं करता। आपने सैंपल तो देख ही लिया होगा भाई। कॉल क्वालिटी भाई सुपर है, तो कॉल्स लेने हैं भाई बिंदास, ये एकदम तगड़े हैं। अब अगर मैं साउंड क्वालिटी की बात करूँ तो भाई यहाँ पर भी मैं बहुत ज्यादा इंप्रेस हुआ हूँ। इसका बेस काफी ज्यादा पंची, एकदम पंच करता है, एकदम मजेदार बेस है। जो वोकल्स है वो थोड़े से मेरे को ऐसा लगे लाइक पचानवे परसेंट जो मेरी एक्सपेक्टेशंस थी वो मैच कर गए, सिर्फ पाँच परसेंट बच गए। और जो हाईज है वो काफी ज्यादा अच्छे है, खाली जो वोकल्स है ना वो थोड़े से कम मतलब ऐसा लगता है कि हल्के फुल्के वहां पर आ रहा है, लेकिन बहुत माइन्यूट ऐसा आपको फील नहीं होगा। तो मेरे को ऐसा लगा कि थोड़ा सा बेस हैवी है ये, लेकिन भाई जब बजता है गाना तो एकदम मजेदार बजता है, मजा आ जाता है, एकदम तगड़ा गाने का क्वालिटी है। एंड LDAC है ना भाई इसके अंदर, वो तो एकदम मतलब समझ लो गॉड गिवन चीज है, बहुत तगड़ी चीज है। आई I mean mean, आप फोर एटी पी पे वीडियो देखो, उसके बाद टॉगल में एडवांस पे जाओ और टेन एटी पी करो, जो स्विच आपको देखने को मिलेगा ना, जितना ड्रास्टिक डिफरेंस देखने को मिलता है वो स्विच, उतना ड्रास्टिक डिफरेंस आपको आवाज की क्वालिटी में सुनने को मिलेगा अगर आप LDAC को ऑन या ऑफ करते हो भाई, इतना ज्यादा फर्क आ जाता है। तो साउंड क्वालिटी इसकी सुपर्ब है, मेरे को बहुत ज्यादा अच्छा लगा। I am completely satisfied with the sound quality of this earphones. मैं एक्चुअली कल रात से यूज कर रहा हूँ, कल रात में हंड्रेड परसेंट मैंने चार्ज किया, उसके बाद से यूज कर रहा हूँ और अभी भी यूज कर रहा हूँ। लगभग लगभग मैंने ऑलमोस्ट पकड़ के चलो तो दस दस ग्यारह घंटे के आसपास कंटिन्यूअसली यूज कर रहा हूँ और फिर भी इसकी जो बैटरी लाइफ है वो फिफ्टी परसेंट है। तो भाई बैटरी लाइफ भी है ठीक ठाक, मतलब मैं बोलूंगा काफी अच्छी है एक्चुअली देखा जाए तो वन प्लस से तो ज्यादा बेटर है वो चीजें, बैटरी लाइफ वगैरह वो मैं फुल रिव्यू में बताऊंगा आप लोगों को। अभी तो सिर्फ मैंने एक दिन यूज किया है और एक दिन में भाई I am super impressed seriously. Realme ने एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट क्रिएट किया है एंड I can comfortably आंख बंद करके मैं रिकमेंड कर सकता हूँ आप लोग को। अगर आपको Neckband चाहिए भाई बिंदास ये वाला कंसिडर करो। अरे ढाई हजार रुपए से भी कम प्राइस में आपको क्या चाहिए भाई, क्या ही लाजवाब साउंड क्वालिटी आती है, कॉल क्वालिटी सुपर्ब है, बैटरी लाइफ भी एकदम तगड़ी है। दस मिनट चार्ज करने में बारह घंटे की बैटरी लाइफ, मतलब फास्ट चार्जिंग की भी सुविधा अवेलेबल है। क्या चाहिए बताओ, मतलब नेक्स्ट लेवल ईयरफोन बना दिया भाई, आप बिंदास परचेस कर सकते हो, कोई भी डाउट नहीं है। सो या इतना ही बोलना था इस वीडियो में। I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, I hope आपको सब कुछ समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो से हेल्प मिली है भाई तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and thank you so much for watching this video guys, bye.